देखिए, सबसे पहली बात तो है कि कंप्यूटर प्रिंटर है क्या, ठीक है। तो देखिए, प्रिंटर एक आउटपुट डिवाइस है। क्या है? प्रिंटर एक आउटपुट डिवाइस है। किस प्रकार आउटपुट डिवाइस है? हम अगर इनपुट डालते हैं तो हम उसमें से आउटपुट लेते हैं। आउटपुट किसके माध्यम से लेते हैं? हार्ड कॉपी के माध्यम से। किसके माध्यम से? हार्ड कॉपी, यानी ये पेज के माध्यम से हम क्या लेते हैं? ये आउटपुट लेते हैं। तो ये आउटपुट क्या है? डिवाइस है, ठीक है। इसका प्रयोग कंप्यूटर के डेटा की हार्ड कॉपी बनाने में किया जाता है, ठीक है। कीबोर्ड, माउस के बाद जो है प्रिंटर ही एक ऐसा डिवाइस है जिसका इस्तेमाल सबसे अधिक किया जाता है। देखिए, सबसे ज्यादा इस्तेमाल हम किसका करते हैं? माउस का, ठीक है। माउस के बाद हम किसका करते हैं? कीबोर्ड का। कीबोर्ड के बाद हम सबसे ज्यादा जो आउटपुट डिवाइस है उसका उपयोग करते हैं वो है इनपुट डिवाइस, जिसका इस्तेमाल करते हैं, यानी माउस, कीबोर्ड और प्रिंटर। माउस और कीबोर्ड के बाद जिसका सबसे ज्यादा इस्तेमाल करते हैं वो है प्रिंटर, ठीक है। तो ऑफिस, घरों और व्यावसायिक प्रतिष्ठानों पर प्रिंटर का उपयोग किया जाता है। चित्र, ऑफिस डॉक्यूमेंट प्रिंट करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। साधारण तौर पर प्रिंटर कंप्यूटर के साथ एक डाटा केबल के साथ में जुड़ा रहता है। इसको हम किसके हिसाब से जोड़ते हैं? डाटा केबल के साथ में, कंप्यूटर के साथ में जोड़ते हैं, ठीक है। किसी भी एप्लीकेशन से कंट्रोल प्लस पी, देखिए इसका शॉर्टकट की क्या है ये भी कभी-कभी पूछ लिया जाता है, तो इसका शॉर्टकट की है कंट्रोल प्लस पी, जिसे हम प्रिंट कमांड देते हैं, ठीक है। लेकिन आज तक यानी आजकल के जो प्रिंटर में नई तकनीक का प्रयोग किया जाता है उसमें वायरलेस प्रिंटिंग प्रमुख है, जिसमें प्रिंटर को वाईफाई और क्लाउड से जोड़ा जाता है। वाईफाई और क्लाउड से जोड़ा जाता है, जिससे हम दूर बैठे ही प्रिंटर को कमांड दे सकते हैं। क्लाउड तकनीक से आप मोबाइल से भी प्रिंटिंग का कमांड दे सकते हैं और प्रिंट निकाल सकते हैं। ये एक बार पूछा गया क्वेश्चन है, तो याद रखिएगा। मोबाइल की कौन सी तकनीक है जिससे हम घर बैठे या दूर से ही क्या निकाल सकते हैं? प्रिंट, तो वो है क्लाउड मेथड, ठीक है। कौन सा मेथड? क्लाउड का मेथड, ठीक है। क्लाउड तकनीक जिसको कहा जाता है, जिससे हम दूर बैठकर मोबाइल से भी क्या निकाल सकते हैं? प्रिंट आउट निकाल सकते हैं। तो ये प्रिंटर और ये प्रिंटर का प्रिंट आउट देख सकते हैं, हार्ड कॉपी के माध्यम से निकलता है, ठीक है। तो ये क्या है? एक आउटपुट डिवाइस है, ठीक है। अब उसके बाद में देखते हैं प्रिंटिंग विधि। प्रिंटिंग मेथड जो है वो प्रिंट करने की विधि जो महत्वपूर्ण कारक है उसमें प्रिंटिंग विधि यानी प्रिंटिंग मेथड। तो दो प्रकार की प्रिंटिंग मेथड होती है। एक को कहते हैं हम इंपैक्ट प्रिंटर प्रिंटिंग, ये जो है इंपैक्ट प्रिंटिंग, और तथा दूसरा क्या होता है नॉन इंपैक्ट प्रिंटिंग। तो इससे बहुत ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब देखते हैं इंपैक्ट प्रिंटिंग होता क्या है, ठीक है। तो इंपैक्ट प्रिंटर वे प्रिंटर होते हैं जो इंपैक्ट यानी प्रभाव छोड़ते हैं, ठीक है। जैसे टाइपराइटर प्रिंटिंग की यह विधि टाइपराइटर की विधि के समान ही होती है। टाइपराइटर में आपने देखा होगा ऐसे करके जो वो बने होते हैं, रिंग बने होते हैं, जो टप टप करके क्या करते हैं, प्रिंट करते हैं। तो उसी प्रकार क्या होता है, ये इंपैक्ट प्रिंटर होता है, ठीक है, जिसमें धातु का एक हैमर लगा होता है, एक हैमर लगा हुआ होता है धातु का, ठीक है, या इसको क्या कहते हैं, प्रिंट हेड भी कहते हैं, ठीक है। वो कागज या रिबन से टकराता है। इंपैक्ट प्रिंटिंग में अक्षर या कैरेक्टर्स ठोस मुद्रा अक्षरों यानी सॉलिड फॉर्म फॉन्ट या डॉट मैट्रिक्स विधि से कागज़ पर उभरते हैं। इसे इंपैक्ट की अनेक विधियाँ होती हैं। देखिए, जो इंपैक्ट प्रिंटर होता होगा, आप लोगों ने देखा होगा, टाइपराइटर आपने देखा है, बस उसी को क्या कहते हैं, इंपैक्ट प्रिंटिंग कहते हैं, ठीक है। या इंपैक्ट प्रिंटर उसी माध्यम में या उसी प्रकार से काम करता है। इसके जो प्रमुख जो आ, क्या है विधियाँ है वो है डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर, ये याद रखिएगा, dot matrix printer impact printer का उदाहरण है। डेजी व्हील क्या है, इंपैक्ट प्रिंटर का उदाहरण है। लाइन प्रिंटर क्या है, इंपैक्ट प्रिंटर का उदाहरण है। चेन प्रिंटर क्या है, इंपैक्ट प्रिंटर का उदाहरण है। और ड्रम प्रिंटर क्या है, इंपैक्ट प्रिंटर का उदाहरण है। ये ज्यादा एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। तो ये हो गया इंपैक्ट प्रिंटिंग। उसके बाद देखते हैं नॉन इंपैक्ट प्रिंटिंग। तो नॉन इंपैक्ट प्रिंटिंग में होता क्या है, तो इसमें प्रिंट हेड या कागज के मध्य संपर्क नहीं होता है, ठीक है। इसमें लेजर प्रिंटिंग के द्वारा तकनीकी दी जाती है, इसलिए इस, इसकी क्वालिटी हाई होती है। नॉन इंपैक्ट प्रिंटर की अनेक विधियाँ होती है। नॉन इंपैक्ट प्रिंटर में किसका जो हैमर होता है ना, जो प्रिंटर का हैमर है, वैसा उपयोग नहीं होता। उसमें क्या होता है, लेजर का उपयोग किया जाता है और प्रिंटिंग की जाती है। इसके अंदर जो विधियाँ होती है उनको याद रखना है आपको। तो इसके अंदर होता है laser, photo printer, inkjet printer, portable printer, ठीक है, थर्मल प्रिंटर। तो ये सारे जो प्रिंटर हैं ये सारे इसके उदाहरण हैं। तो ये सारी चीजों को याद रखना है, ठीक है। तो इंपैक्ट और नॉन इंपैक्ट इसको याद रखिएगा, ठीक है। उसके बाद देखते हैं प्रिंटर के गुण, कि प्रिंटर के किस प्रकार के गुण होते हैं। तो प्रिंटर के मुख्यतः चार गुण होते हैं, इनकी वजह से सब इनकी तरफ आकर्षित होते हैं और इनका ज्यादा से ज्यादा इस्तेमाल करते हैं। देखिए, पहला जो है रंग। अगर आप अपनी किसी प्रेजेंटेशन से संबंधित जानकारियों को पेजों पर प्रिंट कराना चाहते हैं तो आपके लिए जानकारियाँ का सही कलर में होना जरूरी होता है, ठीक है। जो कलर सही होगा तो वो सही होगा, जो आपका प्रेजेंटेशन है। तो कलर प्रिंटर आपकी इस परेशानी को दूर कर देता है। कलर प्रिंटर में दो कार्टेज इंक लगी होती है, एक जो होता है वो ब्लैक इंक होता है और दूसरा जो होता है रंग इंक होता है, ठीक है। उसके बाद है प्रस्ताव, जिसको कहते हैं रिजोल्यूशन, ठीक है। तो प्रिंटर द्वारा प्रिंट किए गए पेपर के शब्दों का रंग और उनके सफाई से दिखने को ज्यादातर डॉट पर इंच पर नापा जाता है। ये क्वेश्चन बनता है, ठीक है। किसमें नापा जाता है, तो डॉट पर इंच में नापा जाता है और उसी प्रकार उसकी प्रस्तावना का पता चलता है। जितना ज्यादा प्रिंटर अच्छा होगा, रिजोल्यूशन देता होगा, ठीक है। जितना रिजोल्यूशन अच्छा होगा उसका, वही ज्यादा अच्छा प्रिंटर होगा, उतनी ही साफ प्रिंट में सफाई आती है, जितना ज्यादा उसका रिजोल्यूशन होगा, ठीक है। गति, प्रिंटर की प्रिंट करने की स्पीड भी अच्छी होनी चाहिए, क्योंकि जब आपको बहुत सारे पेपर प्रिंट करना हो तो उन, उन्हें समय पर प्रिंट करने के लिए प्रिंटर की अच्छी स्पीड का होना बहुत ज्यादा आवश्यक है। तो ये उसके एक गुण में है। मेमोरी, यानी ठीक है, ज्यादातर प्रिंटर में बहुत कम मेमोरी आती है, जिसको इस्तेमाल करने वाले बढ़ा सकते हैं। जितनी ज़्यादा आपके प्रिंटर मेमोरी होगी, प्रिंटर भी उतना ही ज़्यादा गति से पेपर को प्रिंट करेगा। ठीक, तो ये इसके क्या है, गुण है, कभी कभी एग्जाम में पूछ ले जाते हैं। अब देखते हैं प्रिंटर के प्रकार। ठीक है, प्रिंटर के जो प्रकार हैं, तो प्रिंटर कई प्रकार के होते हैं, उनको उनकी टेक्नोलॉजी, प्रिंट करने की क्षमता आदि को ध्यान में रखते हुए निम्नलिखित श्रेणियों में बांटा जाता है। तो पहला है dot matrix printer. Dot matrix printer जो अक्षरों को छापता है और उन अक्षरों के बीच का अंतर भी कम रखता है। ये बहुत महंगे होते हैं, लेकिन ये एक साथ बहुत सारे पेपर को प्रिंट कर सकते हैं। इनके प्रिंट की गुणवत्ता उतनी अच्छी नहीं होती है। गति, जो डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर है उसकी गति, तो प्रिंटर के काम करने की गति को सीपीएस, सीपीएस का मतलब होता है कैरेक्टर पर सेकंड, जो कैरेक्टर है पर सेकंड में मापा जाता है। याद रखिएगा, डॉट मैट्रिक्स का पूछा जाता है कि इसका जो प्रिंटर के काम करने की गति को किसमें मापा जाता है, तो सीपीएस में मापा जाता है, कैरेक्टर पर सेकंड में मापा जाता है। डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर हर सेकंड में 50 से 500 अक्षर तक छाप सकता है। ये भी कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। हर डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर की अलग अलग गति होती है। ठीक है, प्रिंट गुणवत्ता, इनकी गुणवत्ता इनकी पिन पर आधारित या निर्धारित होती है। जो इनके पिन लगे हुए होते हैं ना, उन पे ये क्या होती है, निर्धारित होती है। इनमें देखिए ये याद रखिएगा 9, 18 और 24 पिन पाई जाती है। ठीक है, सबसे अच्छा डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर में 24 पिन पाई जाती है। ये क्वेश्चन बनता है, कितने पिन पाए जाते हैं सबसे अच्छे डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर में, तो 24 पिन। और कितने तरीके पिन होते हैं, तो 9, 18 और 24। ठीक है, और इसलिए इनकी प्रिंट की गुणवत्ता बाकी डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर से बहुत अच्छी होती है, जिसकी 24 पिन लगे होते हैं। ठीक है, इंक, डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर अपनी इंक के लिए रिबन का इस्तेमाल करते हैं। डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर का काम करते वक्त बहुत आवाज करते हैं। ये जो डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर होते हैं ना, ये देखिए इस प्रकार के होते हैं। ठीक है, तो इसमें आवाज बहुत ज्यादा होती है। और इसका जो क्वेश्चन बनेगा वो बनेगा यही कि डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर को मापा या नापा जा सकता है, तो किसमें, सीपीएस में, कैरेक्टर पर सेकंड में। फिर ये 500 से, ये 50 से 500 अक्षर तक छाप सकते हैं, ठीक है, प्रति सेकंड। उसके बाद इनकी गुणवत्ता जो है वो निर्धारित करती है किस पे, पिन पर। तो 9, 18 और 24 पिन याद रखना है। और 24 जिसके पिन होते हैं वो सबसे अच्छे डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर होते हैं। ठीक है, ये सारे क्वेश्चन इसके अंदर में डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर के अंदर में बनते हैं। ठीक है, उसके बाद है इंक जेट प्रिंटर। ठीक, यहाँ से क्वेश्चन बहुत सारे बनते हैं। एक ऐसा प्रिंटर है जो पेपर पर इंक छिड़क कर अपना काम करता है। इसमें कुछ चुंबकीय प्लेटें होती है। ठीक है, ये पूछा जाता है कि इंक जेट प्रिंटर में कौन सी प्लेटें होती है, तो चुंबकीय प्लेटें होती है जो इंक को उनकी सही जगह पर क्या करता है, छिड़कती है। इन इंक जेट प्रिंटर की गुणवत्ता भी बहुत अच्छी होती है, जो लगभग लेजर प्रिंटर के प्रिंट जैसी होती है। गति याद रखिएगा, एक लेजर प्रिंट हर सेकंड 600 अक्षर तक प्रिंट कर सकता है, ये याद रखिएगा। हर इंकजेट प्रिंटर की काम करने की गति भी अलग अलग होती है। प्रिंट गुणवत्ता, इनकी प्रिंट करने की गुणवत्ता को डीपीआई यानी डॉट पर इंच, तो ये याद रखना है आपको, ये इंपॉर्टेंट है। ठीक है, इंकजेट प्रिंटर में क्या होता है, तो डीपीआई होता है, जिसको कहते हैं डॉट पर इंच में नापा जाता है। ये नापा जाने वाला जितना भी है ये सब आपको याद रखना है। ठीक है, तो ये होता है डॉट पर इंच। और इनकी प्रिंट करने की गुणवत्ता जो होती है हर इंच में चौबीस चालीस इंटू बारह बीस होती है। ठीक है, ये याद रखना है, चौबीस चालीस इंटू बारह बीस। हर इंक जेट प्रिंटर की डीपीआई अलग हो सकती है, ठीक है। इंक जो होता है तो इंक जेट प्रिंटर प्रिंट के इस्तेमाल के लिए कॉटेज इंक का इस्तेमाल करती है। किसका इंक का? कॉटेज इंक का, ये याद रखना है, का इस्तेमाल करते हैं। इनकी कीमत लेजर प्रिंटर से कम होती है, लेकिन ये लेजर प्रिंटर से कम गति पर काम करते हैं। इनमें एक कमी होती है, इनमें सिर्फ एक खास तरह की इंक का इस्तेमाल किया जाता है, तो ये कॉटेज इंक का इस्तेमाल किया जाता है। इस प्रकार देखिए यहाँ पर इंक जेट से जो प्रिंट निकलता है वो इस प्रकार होता है, ठीक है। कलर और अच्छा जो प्रिंट होता है इस प्रकार निकलता है, ठीक है। ये हो गया इंक जेट प्रिंटर। इसके बाद में लेजर प्रिंटर, ठीक है। इसके बाद में कौन सा है? लेजर प्रिंटर। तो लेजर प्रिंटर जो होता है, लेजर प्रिंटर पेपर पर प्रिंट करने के लिए लेजर बीम का इस्तेमाल करते हैं। किसका? लेजर बीम का इस्तेमाल करते हैं, ताकि इमेज का जो ड्रम पर उतर सके। लेजर प्रिंटर की रोशनी इलेक्ट्रिक चार्ज को बदलकर उनमें ड्रम तक पहुंचाती है। उसके बाद ड्रम रोलर होकर टोनर से गुजरता है और टोनर ड्रम से इलेक्ट्रॉनिक चार्ज को पकड़ता है। अंत में टोनर को गर्मी और दबाव के साथ एक पेपर तक भेजता है और इस तरह लेजर प्रिंटर पेपर पर प्रिंट निकालता है। तो ये आप पूरी प्रोसीजर को पढ़ लीजिएगा, ठीक है। गति देख लेते हैं इसकी। तो लेजर प्रिंटर की काम करने की जो गति होती है वो पीपीएम में होती है, पेपर पर मिनट पर, ठीक है। किसमें होती है? पीपीएम पर, पेज पर मिनट या पेपर पर मिनट कहा जाता है, नापा जाता है। ये ही चीज सब में याद रखना है आपको, ठीक है। ये हर मिनट 31 से 40 पेज प्रिंट कर देता है। प्रिंट गुणवत्ता, इनकी डीपीआई जो होती है वो लगभग होती है इतनी, 4880 इंटू चौबीस सौ चालीस तक होती है। ये सबसे साफ प्रिंट देते हैं। इंक, तो लेजर प्रिंटर में प्रिंट इंक के रूप में टोनर कार्टेज का इस्तेमाल किया जाता है। ये सब याद रखना है आपको, जहां मैं बता रहा हूं टोनर कार्टेज का इस्तेमाल किया जाता है। ये एग्जाम में बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं। ये जो नापा जाता है ये पूछा जाता है पीपीएम, ठीक है, डीपीआई, तो ये सब याद रखना है आपको। फिर उसके बाद में थर्मल ट्रांसफर प्रिंटर, ठीक है, यह एक ऐसी तकनीक है जिसमें कागज पर वैक्स आधारित रिबन से अक्षर प्रिंट किए जाते हैं। इस प्रिंटर के द्वारा किया गया प्रिंट ज्यादा समय के लिए स्थित नहीं रहता, अर्थात कुछ समय बाद प्रिंट क्या हो जाता है या मैटर पेपर से मिट जाता है। सामान्यतः इन प्रिंटरों का प्रयोग एटीएम मशीनों द्वारा किया जाता है। देखिए इस प्रकार का जो दिख रहा है ये थर्मल प्रिंटर है। थर्मल प्रिंटर जो होता है, जो बिल निकालने के लिए हम प्रिंटर का उपयोग करते हैं ना, जिसमें से हम बिल निकालते हैं, जैसे आजकल आपके घर में आता होगा फ्लिपकार्ट या अमेजन वाला एक वो लेकर आता है इस प्रकार का, या बिल कटाने के लिए जहां पर भी जाते हैं तो बिल के लिए जो प्रिंट का इस्तेमाल करते हैं वो थर्मल प्रिंटर होता है। या एटीएम से जो हम निकालते हैं कागज, वो होता है थर्मल प्रिंटर का उदाहरण। और देखिएगा जब भी ये इस प्रकार का जो प्रिंट निकल कर बाहर आता है, ठीक है, ये टिकट हो गया या कुछ भी हो गया, तो ये ज्यादा समय तक चलते नहीं है, ये कुछ समय के बाद में क्या हो जाता है, मिट जाता है। तो ये होता है थर्मल प्रिंटर, कई बार एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है।
उसके बाद देखते हैं लाइन प्रिंटर। यहाँ से भी क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो लाइन प्रिंटर क्या होता है? यह भी एक इंपैक्ट प्रिंटर है। लाइन प्रिंटर क्या है? एक इंपैक्ट प्रिंटर है। बड़े कंप्यूटरों के लिए उच्च गति यानी हाई स्पीड के प्रिंटरों की आवश्यकता होती है। उच्च गति के प्रिंटर एक बार में एक कैरेक्टर छापने की बजाय एक लाइन को पृष्ठ पर छाप सकते हैं, यानी एक जो पूरी लाइन है उसको पृष्ठ पर छाप सकते हैं। इनकी छापने की गति होती है 300 से 3000 लाइन प्रति मिनट, यानी कि लाइन पर मिनट, याद रखिएगा लाइन पर मिनट। ये प्रिंटर मिनी व मेन फ्रेम कंप्यूटर में बड़े कार्यों हेतु प्रयोग किए जाते हैं। लाइन प्रिंटर तीन प्रकार के होते हैं। अब ये तीन प्रकार याद रखना है क्योंकि कई बार एग्जाम में ये पूछा गया लाइन प्रिंटर के तीन प्रकार, तो ड्रम प्रिंटर, चैन प्रिंटर और बैंड प्रिंटर। याद रखिएगा क्या क्या, ड्रम प्रिंटर, चैन प्रिंटर और बैंड प्रिंटर, ठीक है। ये एग्जाम में कई बार पूछा गया है। उसके बाद देखते हैं अब हम ड्रम प्रिंटर के बारे में। तो ड्रम प्रिंटर क्या होता है? ड्रम प्रिंटर में तेज घूमने वाला एक ड्रम होता है जिसकी सतह पर अक्षर या कैरेक्टर उभरे होते हैं। देखिए ये एक ड्रम है और ड्रम पर देखिए ये कैरेक्टर्स उभरे हुए हैं, यानी W V U T S R Q P O N, इस प्रकार ये इस पूरे रोलर में या ड्रम में क्या होते हैं, कैरेक्टर्स होते हैं, ठीक। एक बैंड पर सभी अक्षरों का समूह सेट होता है। ऐसे अनेक बैंड संपूर्ण ड्रम पर होते हैं जिससे कागज पर लाइन की प्रत्येक स्थिति में कैरेक्टर छापे जा सकते हैं। ड्रम तेजी से घूमता है और एक घूर्णन रोटेशन में एक लाइन छापता है। यह एक तेज गति का हैमर प्रत्येक बैंड के उचित कैरेक्टर पर कागज के विरुद्ध टकराता है और एक घूर्णन पूरा होने पर एक लाइन छप जाती है। जो भी हमको चाहिए होगा वो यहाँ से एक हैमर के माध्यम से छाप देता है, वो किस पर, कागज पर घूमता हुआ, ठीक है। तो एक पूरी लाइन जो है वो छप जाती है, ठीक। तो ये होता है ड्रम प्रिंटर। और ड्रम प्रिंटर का ये आप फोटो देख सकते हैं, हैमर है, ठीक है। ये तो जो जो ये पेपर है, ये रिबन है, ठीक, यहाँ पर सब कुछ दिया हुआ है, ये आप पूरा फिगर को अच्छे से देख सकते हैं। ये होता है ड्रम प्रिंटर। यहाँ से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। उसके बाद में आता है चैन प्रिंटर। तो चैन प्रिंटर क्या होता है, इस प्रिंटर में तेज घूमने वाली एक चैन होती है। ये दिख रहा है आपको, ये चैन है, ये तेज ऐसे घूम रही है, ठीक है। तो एक चैन होती है जो घूम रही है, ठीक, जिसे प्रिंट चेन कहते हैं। इसको हम क्या कहते हैं, प्रिंट चेन। चैन में कैरेक्टर छपे होते हैं। देखिए जो चैन है इसके ऊपर में देखिए, यहाँ पर देखिए ये कैरेक्टर दिख रहे हैं आपको, ये कैरेक्टर्स हैं, ठीक है। चैन के ऊपर में क्या है, कैरेक्टर्स छपे होते हैं। प्रत्येक कड़ी लिंक में एक कैरेक्टर का फॉन्ट होता है। प्रत्येक प्रिंट पोजीशन पर हैमर लगे होते हैं। यहाँ पर देखिए प्रत्येक प्रिंट पे क्या लगे हुए हैं, हैमर लगे हुए हैं, प्रिंट हैमर जिसको कहते हैं, ठीक है। प्रत्येक प्रिंट पोजीशन पर हैमर लगे होते हैं जिसमें जिससे हैमर कागज पर टकराकर एक बार में एक लाइन प्रिंट करता है। ये भी क्या करता है, एक बार में एक लाइन प्रिंट करता है। यहाँ पर देखिए ये पेपर है, ठीक है, तो एक लाइन इसमें प्रिंट कर देता है। तो ये हो गया चैन प्रिंटर। उसके बाद होता है बैंड प्रिंटर। तो देखिए यह प्रिंटर चैन प्रिंटर के समान कार्य करता है। इसमें चैन के स्थान पर स्टील का एक प्रिंट बैंड होता है। इस प्रिंटर में भी हैमर एक बार में एक लाइन प्रिंट करता है। देखिए ये दिख रहा है, ये भी चैन का ही एक लगभग लगभग चैन और बैंड लगभग लगभग दोनों क्या है, एक ही तरीके के होते हैं, ठीक है। तो ये हो गया इसके लाइन प्रिंटर के तीनों उदाहरण। अब देखते हैं कुछ अन्य प्रिंटर। कुछ अन्य प्रिंटर में क्या क्या होते हैं, तो फोटो प्रिंटर, ये वो प्रिंटर है आपकी फोटोज को प्रिंट करता है। इसमें प्रिंट के लिए एक अलग पेपर का इस्तेमाल किया जाता है। देखेंगे आप जो फोटो पेपर होता है वो एक अलग तरीके का आ, पेपर होता है, उसमें हम फोटोज को प्रिंट करते हैं, जो खासकर होता है किसमें, फोटो स्टूडियो में, ठीक है। उसके बाद होता है डाई सब्लिमेशन, ठीक है, प्रिंटर। तो इन प्रिंटरों का इस्तेमाल गर्मी के माध्यम से plastic card printer, printer paper और शादी के कार्ड बनाने में होता है। आपने देखा होगा जब आपका फोटो आईडी वगैरह जो रहता है वो जो जिससे प्रिंट किए जाते हैं गर्मी के माध्यम से जिसको प्रिंट किए जाते हैं वो होता है डाई सब्लिमेशन, ठीक है, जो आपका आईडी प्रूफ वगैरह जो प्रिंट होकर आता है या उसमें बनता है, ठीक। उसके बाद होता है ऑल इन वन प्रिंटर। इस प्रिंटर में आप प्रिंट, स्कैनिंग, फैक्स और सभी चीजों को साथ में कर सकते हैं। एक इस प्रकार का प्रिंटर आता है जिसके अंदर स्कैनर वगैरह, फोटोकॉपी वगैरह सब कुछ होता है। प्लॉटर, ये भी एग्जाम में बहुत पूछा जाता है। तो प्लॉटर का इस्तेमाल बड़े बड़े पोस्टर, बैनर और डॉक्यूमेंट्स को प्रिंट करने के लिए किया जाता है। थ्री डी प्रिंटर वे प्रिंटर होते हैं जो थ्री डी इमेज को प्रिंट कराते हैं। तो देखिए प्लॉटर ये जो है ये प्लॉटर है जिसमें हम बड़े बड़े क्या करते हैं बैनर्स, फोटो देखेंगे आप मूवीज के जो पोस्टर बनकर आते हैं या बहुत सारी चीजों के लिए पोस्टर का इस्तेमाल किया जाता है, वो इन प्लॉटरों में किया जाता है। वायरलेस प्रिंटर, तो इन प्रिंटरों की मदद से आप बिना वायर से जुड़े ब्लूटूथ, वाईफाई के जरिए भी प्रिंट निकाल सकते हैं। तो ये हो गए प्रिंटर के कुछ महत्वपूर्ण उदाहरण।